पुराने संसद में भी बैठने का जिन्हें सौभाग्य मिला और नए का भी, तो निश्चित तौर पे ये हम लोगों के लिए खुशी की बात है, हम लोगों के लिए गर्व की बात। जो चर्चा है वह होता है तो शायद महिलाओं से ज़्यादा खुशी इस बात की किसी की नहीं हो, किसी को नहीं होगी। अगर निचले स्तर पे हम आरक्षण की चर्चा करते हैं तो सिर्फ महिला सीट जहाँ पर होती है वहाँ पे सिर्फ महिलाओं का नाम होता है, कार्य महिलाओं का नहीं हो पाता है।
महिला आरक्षण बिल को कैबिनेट की स्वीकृति के बाद महिलाओं के लिए एक बड़ा दिन है और वो लोग स्वागत कर रहे हैं इस निर्णय का कि 33 परसेंट आरक्षण अब लागू होगा। तमाम सांसद भी इस बात से खुश हैं क्योंकि आज नए संसद में प्रवेश के साथ ही एक बड़ा और ऐतिहासिक निर्णय की भी अब चर्चा शुरू हो गई है। इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए डॉक्टर sanghamitra maurya हैं, BJP MP. किस तरह से देखती हैं, एक तरह से लोगों में उत्साह है, महिलाओं में विशेषकर?
निश्चित तौर पर जैसा कि कल प्रधानमंत्री जी ने कहा भी कि वर्तमान के सांसद बहुत भाग्यशाली हैं जिन्होंने पुराने संसद में भी बैठने का जिन्हें सौभाग्य मिला और नए का भी, तो निश्चित तौर पे ये हम लोगों के लिए खुशी की बात है, हम लोगों के लिए गर्व की बात है कि हम दोनों सदनों का अनुभव रखेंगे। और रही बात आरक्षण की, तो एक महिला होने के नाते अगर जो चर्चा है वह होता है तो शायद महिलाओं से ज़्यादा खुशी इस बात की किसी की नहीं हो, किसी को नहीं होगी। और साथ ही साथ मैं ये भी चाहूँगी कि महिला आरक्षण मिलता है तो उसके बाद महिलाओं को वाकई में मौका मिलना चाहिए, क्योंकि आरक्षण मिलने के बाद ज़्यादातर सांसद और विधायक को छोड़ करके अगर निचले स्तर पे हम आरक्षण की चर्चा करते हैं तो सिर्फ महिला सीट जहाँ पर होती है वहाँ पे सिर्फ महिलाओं का नाम होता है, कार्य महिलाओं का नहीं हो पाता है। और बहुत जगह पर तो सांसद और विधायक के साथ भी होता है, वो सिर्फ सदन का हिस्सा होते हैं, क्षेत्र में कार्य उनका नहीं होता है, उनकी उपस्थिति नहीं हो पाती है, उनके जनप्रतिनिधि के रूप में उनके पति का या अन्य किसी का सहयोग होता है। तो मैं तो चाहूँगी कि जिस तरह आरक्षण या महिलाओं को आगे बढ़ाने का लगातार कार्य हो रहा है, उस तरह से महिलाओं को भी आगे बढ़ करके अगर उनके नाम पर किसी चीज़ की मुहर लग रही है तो उन्हें अपने कर्तव्यों का निर्वहन स्वयं करना चाहिए।
तैंतीस परसेंट आरक्षण की बात हुई तो इसमें भी जातिवाद भी आ गया इसमें कि कोटा के अंदर भी कोटा होना चाहिए, इस तरह की बात भी विपक्ष की तरफ से अब आनी शुरू हो गई है।
हम महिला हैं और इस देश की आधी आबादी का नेतृत्व करते हैं, और महिलाएं यदि हम चर्चा करें तो महिला पहले बेटी होती है, और बेटियों की सनातन की यदि हम चर्चा करें तो सनातन में बेटियों की कोई जाति नहीं रही है और हर बेटी पूज्य रही है, वो किसी भी जाति किसी भी धर्म की रही हो, तो आरक्षण महिलाओं को मिल रहा है, ये हमारे लिए गर्व की बात है।
बिल्कुल, तो sanghamitra maurya का यही कहना है कि आरक्षण मिलना बड़ी बात है, अब इसके अंदर भी जातिवाद को शामिल ना करे विपक्ष, ऐसा इनका कहना है। लेकिन अगर आरक्षण लागू होता है तो इसका स्वागत भी करने की बात कही है। TV9 भारतवर्ष के लिए विजय के साथ दिल्ली से मैं अभिजीत ठाकुर।